कि सेक्स ड्राइव और स्पर्म काउंट लो क्यों हो जाता है और उसको कैसे आप रिकवर कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ समझ लीजिए डायबिटीज़ में होता क्या है। बेसिकली डायबिटीज़ में पैनक्रियाज की फंक्शनिंग बिल्कुल मतलब ऐसी हो रही होती है कि कभी हो रही होती है कभी नहीं हो रही होती, जिसमें पैनक्रियाज की फंक्शनिंग लेस होने की वजह से दिक्कत ये होती है कि आपकी इंसुलिन की मात्रा बॉडी में कम हो जाती है, जिसलिए आपको कभी कभार आप देखते होगे अपने आसपास में कि डायबिटीज़ में इंसुलिन के इंजेक्टेबल्स भी लगते हैं। तो बेसिकली होता क्या है कि आपकी सारी की सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटी स्लो डाउन हो जाती है। जैसे कि मान लीजिए कोई डायबिटीज़ का पेशेंट है, डायबिटीज़ के पेशेंट को क्या क्या दिक्कतें आती है, सिम्टोमेटिकली क्या आती है कि उसको क्रेविंग होगी चीनी खाने की, क्योंकि उसकी बॉडी एनर्जी वीक या एनर्जी लेस फील कर रही होती है, इसलिए उसको क्रेविंग चीनी की होती है। इसलिए हम कहते हैं कि डायबिटीज़ को चीनी बंद है, बट वो चीनी की क्रेविंग रहती है। ठीक है, पहली चीज़ तो ये, क्योंकि उसको एनर्जी रिक्वायरमेंट है बट एनर्जी मिल नहीं रही। अब एनर्जी नहीं मिल रही तो उसकी बॉडी क्या करेगी, उसकी बॉडी लो फील करेगी। लो फील में क्या होता है कि पेशेंट क्या पता नींद में जाए, नींद सोना सोना ज़्यादा लगे, या फिर उसकी बॉडी इतनी एक्टिव फील ना करे जितनी एक नॉर्मल बॉडी की करती है। अब यहाँ पर जब आप एक्टिवली फील नहीं करोगे तो बेसिकली क्या होता है कि आप अपनी कुछ चीज़ों में लैक करते हो। जैसे कि हमारे को एक उत्तेजना, एक जैसे मैं बोलूँ कि हम जैसे सेक्स ड्राइव की बात करें, या जब हम इन सोचते हैं कि हाँ भाई सेक्स करना है, या इंटरकोर्स के बारे में सोचते हैं, या किसी फीमेल के बारे में भी सोचते हैं, तो हमारी बॉडी कुछ उसके लिए रेडी हो जाती है। जैसे कि हमारा तनाव बढ़ जाना पेनिस का, ये एक है कि अगर हम किसी के बारे में सोच रहे हैं या थॉट प्रोसेस वैसा है तो वो सोचता है और वो पेनिस में तनाव क्रिएट करता है। वहाँ पर ये सारी चीज़ें हम देखते हैं कि वो लैक होने लग जाती है, क्योंकि उसके पीछे लेस एनर्जी का भी एक हाथ होता है कि आपकी बॉडी लेस एनर्जी लैक हो रही है, या जिसे मैं बोलूँ कि एनर्जी डेफिसिट हो रही है, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अब यहाँ पर प्रॉब्लम आनी कि डायबिटीज़ हुई है तो आपकी तनाव आने की भी दिक्कत बढ़ जाती है। सेकेंडली, अगर यहाँ पर अब मान लीजिए एनर्जी ही नहीं मिल रही बॉडी को, तो वो क्या करेगा, स्पर्म काउंट को भी लो करेगा। अब यहाँ पर पेशेंट कहता है कि मैं डायबिटिक था, इस वजह से मैं जब डायबिटीज़ में आया तो मेरे स्पर्म काउंट धीरे धीरे लो होने लगे। अब धीरे धीरे लो होने का रीज़न वो हमसे कहता है कि डायबिटीज़ एक रीज़न है। मैं कहता हूँ डेफिनेटली एक रीज़न है, बट इसके साथ साथ क्या इसको हम मैनेज करके इसको ठीक कर सकते हैं? ये क्वेश्चन ज़रूर पुट ऑन होता है कि पेशेंट पूछता है कि इसको मैनेज करके ठीक किया जाए या हम जो दवाइयाँ खा रहे हैं उसके साथ आपकी दवाइयाँ खाएं और ठीक हो जाएं। मैं यहाँ पर ये सिंपल कहता हूँ कि आपने मैनेजमेंट तो रखना ही है। आप जो मेडिसिन ले रहे हैं वो इसलिए ले रहे हैं क्योंकि आपकी पेनक्रिया से वो फंक्शनिंग करवा पाए, वो इंसुलिन निकलवा पाए, आप इसलिए वो वाली मेडिसिन ले रहे हैं, ना कि आप उसको मैनेज कर पा रहे हैं। मैनेज करने में क्या होता है कि आप अपनी डाइट को रिफॉर्म करते हैं, छोले भटूरे, बाहर का खाना, आलू, ये सारी चीज़ें खानी बंद कर देते हैं और उसको मैनेज करने की कोशिश करते हैं कि वो खुद से ही चीज़ें बैलेंस चले। जब बॉडी खुद से ही बैलेंस चीज़ें के साथ चलती है तो एक या दो महीना लगते हैं सेटल होने के लिए। उसके बाद आप उस पोजीशन पर पहुंच जाते हैं जहां पर आपकी सारी की सारी जो बॉडी है वो काम करना दोबारा से स्टार्ट करती है। तो यहाँ पर क्या है, आपने थोड़ा टाइम मैनेज किया, साथ में साइड आपने मेडिसिन ली, बट धीरे धीरे उसको छोड़ने की कोशिश करी डायबिटीज़ की। आपने डायबिटीज़ की मेडिसिन को धीरे धीरे छोड़ने की कोशिश करी, साइड बाय साइड आपने कोई भी मेडिसिन ली, चाहे मैं ये नहीं कहता कि आप आयुर्वेद जा रहे हैं या होम्योपैथ जा रहे हैं, कोई भी पैथी यूज़ करते हैं, उसके बाद उसका असर स्पर्म काउंट पे अपने आप ही रिफ्लेक्ट होना चालू हो जाता है। जैसे कि हमें रिक्वायरमेंट है प्रोटीन की, तो प्रोटीन की रिक्वायरमेंट हमारी बॉडी खुद से ही प्रोड्यूस करेगी ना, और वो प्रोड्यूस कहाँ से कर पाएगी, जब हम खाना खाएंगे प्रोटीन का। प्रोटीन का खाना खाएंगे तो प्रोटीन के प्रोटीनिशियस स्पर्म को बाहर निकाल पाएंगे, वरना नहीं निकाल पाएंगे। और उसको डाइजेस्ट करने के लिए हमारा क्या लगता है, मेटाबॉलिज्म, डाइजेशन सिस्टम, सारी चीज़ें लगती हैं। उसको सारी चीज़ों को गेन करने के लिए, उस एनर्जी को भी कन्वर्ट होने के लिए क्या करेगी बॉडी, बॉडी आपकी ही डाइजेशन मेटाबॉलिज्म को ही मैनेज करके चलेगी, जिसकी वजह से आपको प्रोटीन भी मिले, आपको कुछ ऐसे सेलेनियम या जेलेनियम जैसे या जिंक जैसी चीज़ों को आपकी बॉडी में आए और वो आपको रिटर्न में as a sperm count rich दे। तो बेसिकली आपने करना क्या है, आपने मैनेज करना है अपनी डायबिटीज़ को एज ए डाइट में। सेकेंडली आपने करना क्या है कि अपनी मेडिसिन्स, चाहे आप कोई सी भी पैथी यूज़ कर रहे हो वो मैटर नहीं करता, अपनी मेडिसिन्स को लेते रहिए। आप आज स्टार्ट करते हैं इन सारी चीज़ों को लेकर, उसके बाद आपको रिवर्ट बैक में मिलता है। अब डायबिटीज़ के पेशेंट को एक सबसे बड़ी चीज़ चाहिए होती है बॉडी की मूवमेंट, क्योंकि मेटाबॉलिक एक्टिविटी भी तभी यूज़ होती है जब आपकी बॉडी की मूवमेंट होती है। डायबिटीज़ लेज़ी फील कर रहा होता है, डायबिटीज़ नहीं, डायबिटीज़ पेशेंट लेज़ी फील कर रहा होता है, इसलिए आप यहाँ पर क्या करेंगे, थोड़ी बहुत फिजिकल एक्टिविटी बढ़ाएंगे। मैंने एक स्पेशल एक एक्सरसाइज बना रखी है जो सिर्फ और सिर्फ आपके ग्रोइन एरिया के पे काम करती है, और वो एक्सरसाइज करके आप अपनी ये जो थोड़ी बहुत दिक्कतें जो आप स्पर्म काउंट में देख रहे हैं वो भी अपनी एनरिच कर सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके खोल सकते हैं, वो एक्सरसाइज घर पे फॉलो भी कर सकते हैं। इसी के साथ अगर कुछ चीज़ जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, या आप कुछ चाहते हैं कि मेरे स्पर्म काउंट बढ़ जाए, या आप चाहते हैं कि बहुत लो की तरफ चले गए हैं, तब भी आप मेरे को नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, मेरी टीम से बात कर सकते हैं और उसका एक राइट सोल्यूशन ले सकते हैं।